नमस्कार दोस्तों भक्ति नग्री यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज हम बात करेंगे सपने में छिपकिली को देखने का क्या मतलब होता है इसके साथ ही यदि आप सपने में छिपकिली को मारते देखते हैं या पहुत सारी छिपकिली देखते हैं, छिपकिली का जूंड देखते हैं, छिपकिली को गिरते देखते हैं, या और भी अन्य अवस्थाओं में छिपकिली को देखते हैं, तो यह सपना हमारे लिए क्या संकेत देता है, छिपकिली को सपना में देखना सुब होता है, या अस तो आई ये जानते हैं इस वीडियो में, तो दोस्तों सपने में छिपकिली को देखना अच्छा नहीं माना जाता है, सुब सपना नहीं होता है, छिपकिली को सपने में देखने का मतलब है कि आपको कोई नुक्षान पहुचाने की कोशिश कर सकता है, अगर एक ही जगह पर छिपकिली को देखते हैं, तो इसका अर्थ है कि देखने वाले के जीवन में कोई समस्या आ सकती है, या फिर उसके साथ कोई दुरगटना हो सकता है, लेकिन अगर आप सपने में चिपकिली को भागते देखते हैं तो यह सपना सुब होता है सपने में चिपकिली को भागते देखने का मतलब है कि आपको कोई लाप होने वाला है सपने में अगर कोई व्यक्ति बहुत सारी छिपकिली देखता है छिपकिली का जुन्ड देखता है या छिपकिली को कीरों पर जपटते ही वे देखता है तो यह सपना संकेत करता है कि आपके घर में चोड़ी हो सकती है और छिपकिली को गिरते हुए देखना इसका मतलब है कि आप किसी परेशानी से जिन्तित हैं और उस परेशानी का हल आपको नहीं मिल पा रहा है अगर आप सपने में छिपकिली को मारते ही देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपको किसी मुश्किल या किसी परिशानी का समना करना पर सकता है और अगर आप सपने में छिपकिली को पकरते ही देखते हैं तो यह सपना अच्छा होता है इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में धन से समबदिन सबस्याओं का सिग्रही समाधान हो जाएगा अगर आप देखते हैं कि सपने में छिपकिली आपके सरीर पर गिर जाता है किसी भी अंग पे गिरता है सर पे हाथ पे या पैर पे तो यह सपना अच्छा नहीं होता है इसका मतलब है कि आपको कोई विमारी हो सकती है या फिर कोई दुख्या परिशानी आ सकता है इस तरह से सपने में छिपकिली को देखना कहीं सुब्भी होता है और बहुत सारे परिणाम असुब्भी होते हैं दोनों मिले जुले परिणाम इसके होते हैं तो दोस्तों उमीद करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करे सब्सक्राइब करे साथी घंटी को दवाना ना भूले धन्यवाद जय मातारानी